नमस्कार, मैं प्रदीप चंद्र पांडे, आप मुझे सुन रहे हैं Bhartiya Basti के यूट्यूब चैनल पर। लॉकडाउन के कारण गैर राज्यों में फंसे श्रमिकों को उनके जनपदों तक पहुंचाने के लिए स्पेशल श्रमिक ट्रेनें चलने लगी हैं। नासिक से एक ट्रेन श्रमिकों को लेकर के लखनऊ पहुँची। ऐसे में कई श्रमिकों के बीच यह जो है संशय बना हुआ है कि वो आखिर कैसे जाएँ। तो ऐसे श्रमिक एक बात स्पष्ट रूप से जान लें कि यह जो स्पेशल ट्रेनें चलाई जा रही हैं, इसे रेलवे नहीं चला रहा है, इसे राज्य सरकार के निर्देश पर चलाया जा रहा है। यानी वही श्रमिक ट्रेनों में बैठ सकेंगे जिनके पास पहले से अनुमति होगी। कई राज्य सरकारों ने सर्वेक्षण फॉर्म और अपने अधिकारियों के मोबाइल नंबर दिए हैं, जिनका पंजीकरण उनके फॉर्म से, उनके मोबाइल पर वार्ता के आधार पर होगा, वही श्रमिक अपने गंतव्य तक जा सकेंगे। और अलग-अलग राज्यवार रेलवे ने यह व्यवस्था की है कि राज्य उन्हें जो सूची उपलब्ध कराएँ, ऐसे श्रमिकों को उनके मंजिलों तक पहुँचा दिया जाए। रेलवे इस क्रिया में कड़ी सतर्कता बरत रहा है। रेल के डिब्बों को सैनिटाइज किया गया है। यहाँ तक कि जब ट्रेनें अपने प्लेटफार्म पर पहुँच रही हैं, जहाँ जो उनका गंतव्य स्थल है, वहाँ पूरा का पूरा रेलवे स्टेशन सैनिटाइज किया जा रहा है। रेलवे की पटरियाँ तक सैनिटाइज हो रही हैं। तो एक कड़ी सुरक्षा के बीच कि कहीं कोई संक्रमित ना होने पावे, चिन्हित पंजीकृत मजदूर अपने अपने राज्यों की ओर चल रहे हैं, लाए जा रहे हैं। ऐसे में श्रमिक जान लें कि अगर उन्हें इन स्पेशल ट्रेनों से अपने जनपदों की ओर जाना है तो जानकारी कर लें, अपने राज्य के अधिकारियों से इसका पंजीकरण करा लें, तभी उन्हें ट्रेनों में इजाज़त मिल पाएगी। बिला वजह स्टेशन पर आने से उन्हें कोई लाभ नहीं होगा, उल्टे मुश्किलें ही उठानी पड़ेंगी। तो ध्यान रखें, जो भी श्रमिक स्पेशल ट्रेनों से जाना चाहते हैं वो सबसे पहले अपने राज्य के अधिकारियों से पंजीकरण करा लें, जिससे उन्हें कोई असुविधा न होने पाए। धन्यवाद।